गुड मॉर्णिंग बच्चो आज हम नाभिकीर सायन में रेडियो एक्टिव विगटन श्रेडी के बारे में पढ़ेंगे रेडियो एक्टिव विगटन श्रेडी क्या होती है तो रेडियो एक्टिव विगटन श्रेडी वास्तों में क्या होता है कि जब कोई भी एक रेडि एने निकलती रहती है जब अलफा बीटा गामा केड़े निकलती है तो एक तत्व दूसरे तत्व में परिवर्तित होते जाता है जैसे आपन ने इसके पहले पढ़ा और इसी कारण परमानु क्रमांक बढ़ता या घटते जाता है परमानु क्रमांक के बढ़ने या घटने से आवर्थ साने में भी उसका इस्थान परिवर्थित हो जाता है हमने पढ़ाता सम्मू विस्थापनियम सम्मू विस्थापनियम में हमें क्या देखा कि अगर कोई alpha कर निकल रहा है तो आवर सानी में उसका इस्थान दो इस्थान बाई ओर हड जाता है और अगर एक बीटा कर निकलता है तो दो इस्थान दाइनी ओर हड जाता है अब इससे हमको ये बात तो समझ में आई कि कोई भी अगर एक radioactive तत्व है तो उससे जो कर निकलते हैं उन करणों के कारण पदार्थ का पर्माणुभार और पर्माणुक्रमांक दोनों की बदलते रहता है अर्था एक पदार्थ दूसरे पदार्थ में परिवर्टित होते रहता है तो ये radioactive पदार्थ जिनसे अलफा बीटा और गामा करण निकल रही है ये कब तक घटित होंगे है ना प्रशन उठता है ना कि कोई पदार्थ है उससे अलफा बीटा गामा करण निकल रही है एक पदार्थ दूसें पदार्थ में परिवर्थित होते जा रहा है तो यहाँ क्रिया कब तक चलेगी या क्रिया जब तक चलती है जब कि कोई virtual पदार्थarya radioactive स्ट्व नौन रेडियो एक्टिव तत्व या स्थाई तत्व में परिवर्थित ना हो जाए तो इसकौरी श्रेणि को जिसमें radioactive तत्व विगटित होते होते और radioactive तत्व तक पहुंचता है इस्थाई तत्व तक पहुंचता है तो इस क्रम को लिख देके क्रिया को क्या कहा जाता है Radio Active Vigotan Shrini कहते है Radio Active Vigotan Shrini Radio Active Vigotan Shrini वास्तों में क्या है जब कोई पर्मानू किसका पर्मानू Radio Active तत्व का Radio Active तत्व के पूल पर्मानू से लगाताँ अलफा बीटा और गामा किरने निकलती रहती है और यहाँ क्रिया तब तक चलती रहती है जब तक कि कोई इस्थाई नाभिक Vigotan Shrini मतलब Radio Active तत्व है यह भी घटित हो रहा है और इससे जो प्राप्त श्रेणी है मतलब जितने भी तत्व किसी इस्थाई तत्व के Radio Active तत्व से इस्थाई तत्व के बंते तक के बीच में जो तत्वात नहीं यह पूरे तत्व की जो श्रेणी है इस्थाई और Radio Active तत्व में परिवर्तित होने तक के की जो श्रेणी प्राप्त हो रही है यह श्रेणी कहलाती है क्या कहलाईगी Radio Active विगटन श्रेणी कहलाईगी तो सबसे पहले Radio Active श्रेणी जो प्राप्त की गई थी वह थी उरेनियम श्रेणी इन श्रेणीों को चार भागों में विभाजित किया गया है Radio Active विगटन श्रेणी है इसे चार प्राकार में बाटा गया है पहली श्रेणी कहलाती है 4N या इसे ही कहा जाता है थोरियम श्रेणी 4N का क्या मतलब हुआ 4N का मतलब होता है कोई भी ऐसा तत्व Radio Active तत्व जिसमें अगर हम चार का भाग देते हैं तो हासिल का शेष युवस्ता है वो निल होना चाहिए शुन्या आना चाहिए है ना? मतलब शेष कुछ भी नहीं बचना चाहिए इस श्रेणी को कहा जाता है 4N श्रेणी या थूरियम श्रेणी दूसरी श्रेणी 4N प्लस 1 इसको कहा जाता है नेप्चुनियम श्रेणी 4N प्लस 1 नेप्चुनियम श्रेणी अर्थात वह श्रेणी जिसमें रेडियो एक्टिव तत्व का में अगर हम चार से भाग देते हैं चार से डिवाइट करते हैं तो हासिल 6 एक बचना चाहिए तो ये श्रेणी क्या लाती है नैप्टुनियम श्रेणी यहां करत्रम रुब से मनुश्य के द्वारा बनाई गई श्रेणी है तीसरी श्रेणी 4N प्लस 2 श्रेणी इसे कहा जाता है ये उरेनियम श्रेणी 4N प्लस 2 उरेनियम श्रेणी उरेनियम श्रेणी का मतलब क्या है कि यदि इसमें रेडियो एक्ट्व तत्व पे हम चार से भाग देते हैं तो हासिल का शेश कितना बचना चाहिए? दो बचना चाहिए इस श्रेणी को कहा जाता है यूरेणियम श्रेणी चौथे प्रकार की श्रेणी 4N प्लस 3 एक्टिदियम श्रेणी एक्टिदियम श्रेणी है एक्टिदियम श्रेणी क्या होगी फिर किसी भी रेडियो एक्टिव तत्व को अगर हम 4 से डिवाइट करते हैं 4 से भाग देते हैं तो हमारे पास 6 हासिल का कितना बचा हुआ होना चाहिए? तो इस श्रेणी को नाम दिया गया है एक्टिदियम श्रेणी इस तरीके से यह जो रेडियो एक्टिव श्रेणी है रेडियो एक्टिव श्रेणी की श्रेणी चार भागों में बाटी गई है है ना? 4N अगर बोल दिया तो इसका मतलब है वो थोरियम श्रेणी है 4N प्लस 1 कहने से नेप्चुनियम श्रेणी हो जाती है 4N प्लस 2 यूरेनियम और 4N प्लस 3 एक्टिनियम श्रेणी कहलाती है अब अब अपन इस सब श्रेणों के बारे में पढ़ेंगे तो सबसे पहले अपन पढ़ेंगे कौन से श्रेणी थोरियम श्रेणी थोरियम श्रेणी कहा से प्लारम होगी थोरियम से प्लारम होगी थोरियम श्रेणी थोरियम से प्लारम होती है और थोरियम परमाणू क्रमांक इसका होता है 90 परमाणू भार होता है 232 परमानु क्रमांक 90 और परमानु भार हो गया 232 यह श्रेणी कैसे पैचान देंगी कि यह फोरन श्रेणी है या थोरियम श्रेणी है इसको भी देख लेते हैं परमानु भार कितना? 232 अगर हम 232 में 4 से डिवाइट करें कितना आता है? बताये देखके हासिल कुछ बच रहा है? 4 24 24 48 48 48 58 और कुछ हासिल बचा? नहीं बचा? तो इसलिए इसको कहा गया है 4N श्रेणी यह श्रेणी किससे स्टार्ट हो रही है? थोरियम से स्टार्ट हो रही है थोरियम का परमानु भार बदल सकता है लेकिन परमानु क्रमांक हमेशा 90 ही होगा यूरेनियम का जैसे परमानु भार 235 भी होता है, 238 भी होता है लेकिन परमानु क्रमांक हमेशा 92 होगा लैड का हमेशा परमानु क्रमांक 82 होगा परमानु भार 206 हो सकता है, 207 हो सकता है, 208 हो सकता है कुछ भी इस तरह के से पर्माणू भार तो बदल सकते हैं लेकिन पर्माणू ख्रमांक नहीं बदले के तो यह तो होगे इसका पहला सदस्य है ना जब थोरियम से अलफा बीटा गामा किरणे निकलती जाएंगी विकिरण होते जाएगा तो यहां जिस इस्थाई पदार्थ पे आकरके रुक रहा है वो होता है लेड़ पर्माणू भार इसका पर्माणू भार होता है दो सो आठ अब इसमें एक चीज़ और देखिए कि इसका पर्माणू भार इसको भी हमने फोर से डिवाइड किया शेष नहीं बचा यह जो तत्व है इसमें भी अगर हम फोर से चार से भाग देंगे कुछ भी शेष नहीं बचेगा तो यहां श्रणी कहलाती है थोरियम श्रणी है ना थोरियम 232-90 यह इससे अलफा बीटा गामा किरने निकलती जा रही है किरने निकलती जाएंगी जब तक कि वह लैड में परिवर्तित ना हो जाए तो हम क्या बोल सकते हैं कि रेडियो एक्ट्यू पदार्थ जो है वह थोरियम है और यहां अज्था ही है इसससे किरने निकल रही है और यह किस में आजिए समस्त हो उस रहा है यह लैड में आखे सम आप्धो रहा है कौनसा लैड एसा लैड जिसका पर्मानु भार 208 है परवालू क्रमानु पर 32 ही होगा लेकिन पर्मानु भार कितना हो जाएगा 208 हो गया अब इस ट्रेडी में अगर हम यह देखे कि इससे कौन-कौन से तत्व बन रहे हैं तो अगर माल लीजे इस थोरियम में एक अलफा कर्ण निकालते हैं क्या होगा? यह थोरियम है इससे एक अलफा कर्ण निकल रहा है एक अलफा कर्ण के निकलने से पर्माणु भार कितना कम हुआ? चैर कम हो गया ना? कितना हो गया तो? पदार्थ बना, एक्स पदार्थ बना जिसका पर्माणु भार हो गया 228 और पर्माणु क्रमांक 90 है अब यह पर्माणु क्रमांक कितना हो जाएगा? पर्मानुक्रमांग में दो की कम्याती है पर्मानुक्रमांग में दो की कम्याती है अर्थात वो हो गया 88 अगर हम आवर्त सार्णी देखे तो हमें क्या पता चलता है आवर्त सार्णी में 88 पर्मानुक्रमांग किसका है रेडियम का 88 परमानुक्रमांग किसका है? रेडियम का तो यह जो एक्स तत्व है यह हो जाएगा रेडियम है न outbreaks कभी कभी क्या कुवता है गड़ित आपकिसे बनता है आपको यह मालुम है कि अलफा करणगे निकलने से आप उस तत्व का नाम नहीं जानते हैं तो हम क्या करेंगे उसके बदले है एकस लिग देंगे X लिख देजे, Y लिख देजे, जो भी कोई एक संख्या आप इसका डाल सकते और इसका परमाणुभार और परमाणुक्रमाग भी बता सकते तो इससे क्या होगा आपको केवल ये चीज उत्ता ध्यान नहीं है लेकिन इसके ये चीज तुमालो में ये समझ में आ रहा है कि आप रेडियम से एक बीटा कण निकलता है तो क्या होगा और यदि एक अलफा कण पुना निकलता है तब क्या होगा चलिए पहले ये अलफा कण निकला था इसी से हमने एक बीटा कण निकाल दिया बीटा कण निकाला क्या हुआ परमाणु भार में कोई परिवर्तन नहीं होगा क्योंकि इसका भार नगन्य है ना पर्माणुक्रमांक क्या हो जा रहा है पर्माणुक्रमांक में एक की व्रद्धी हो रही है तो जो वाई पदार्थ प्राथ हो रहा है इसका पर्माणु भार तो 228 ही होगा लेकिन पर्माणुक्रमांक हो जाएगा 89 89 और 89 परमानु क्रमांग किसका होता है यह होता है एक्टिनियम का तो इस तरीगे से कोई भी श्रेणी में कोई तत्व है रेडियो एक्टिव तत्व इससे अलफा और बीटा किरने निकलती जा रही है कब तक निकलेंगी जब तके कि वो तत्व लेड़ 208 और 82 में परिवर्तित ना हो जाए ठीक है क्योंकि यही स्थाई पदार्थ है तो इसी में परिवर्तित होना आवश्य तब तक प्रिया चलती रहेगी चाहे अलफा कर निकले चाहे बीटा कर निकले लेकिन कब तक निकल रहे हैं जब तके कि इस थाई ना भी ना बन जाए ठीक है अब क्या हो रहा है कि अगर हमको इसी से हम ये भी पता कर सकते हैं कि इस अभिक्रिया में कितने अलफा कर निकले और कितने बीटा कर निकले कैसे पता करेंगे आपको बता चुकी हूँ पिछले चेप्टर में मैंने आपको बताया था कि अल्फा कर अगर निकल रहे है या बीटा कर निकल रहे है तो हम उसे कैसे नाप सकते हैं एक बार फिर से उसको कुनावरत्ती कर रही हूँ यह है थोरियम 232 और यह किसमें बदला है लेट 208 भी है ना 232 से 208 तक तो क्या करना पड़ेगा पहले हमें इस से इसको भाग दे देंगे घटा देंगे 232 माइनस 208 कितना आया 24 अब यह तो इस इन दोनों का अंतर आया हमको किस चीज को निकालना है अलफा कर निकालना है जब अलफा कर निकालेंगे तो क्या करना पड़ेगा इसको अलफा कर निकालना पड़ेगा इसको अलफा कर निकालना पड़ेगा इसको 3α करण निकले 6 α करण निकले जब 6 α करण निकलेंगे तो परमानुक्रमांग कितना कम हो जाएगा एक अल्फा कर्ण निकल रहा है परमानुक्रमांग दो कम हो रहा है छाय अल्फा कर्ण निकलेंगे परमानुक्रमांग कितना कम हो जाएगा 12 कम हो जा रहा है तो 12 परमानुक्रमांग कम हो रहा है यह 90 था इसमें से 6 अल्फा कर्ण निकलें परमानुक्रमांग 12 कम हो गया कितना बच गया, कहां लेखो 78, बचा ठीक है कैसे आया यह, क्या हुआ आया समथ में, नहीं आया आद तो फिर से बता रहे है अल्फा कर निकला कितना 6 क्योंकि एक कप पर्माणु भार होता है 4 अगर 6 कर निकल रहे है उचे कैसे आया इन दोनों के भार में कमी हम ने कर दिया यह आगया टोटल भार अब एक कप भार है 4 तो 6 का भार हो गया 24 पर्माणु भार आगया अब पर्माणु क्रमांक देखने है पर्माणु क्रमांक नब्बे था जब 6 अल्फा कर निकलेंगे तो पर्माणु क्रमांक कितना हो जाएगा एक हटा 88 हो गया दो हटा 36 हुआ तीन हटा 84 हुआ इस तरीके से जब हम 6 अल्फा करों को हटाएंगे तो एक के हटने पर 2 पर्माणु क्रमांक कम हो रहा है छे के हटने में कितना करम हो जाएगा 12 तो इसको 12 से माइनस कर दिया बज गया पर्माणु क्रमांक हमारे पास आ गया 78 लेकिन या हमको 78 दिया है क्या यहाँ क्या दिया है 82 दिया है तो बाकी कहां से बढ़ा के वल अल्फा कर निकले होते तो ये बंता लैड 208 और 78 सिर्फ अल्फा कर निकले होते च्छैथ्य तो है ना लेकिन हमारे पास पर्मानुख्रमां कितने है एक एक बीटाण निकला फर्मानु भार में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है लेकिन एक बीटा कण अगर निकल रहा है तो परमाणू क्रमां किसका बढ़ते जा रहा है ना 78 से 82 तक बढ़ने में कितने बीटा कण निकलेंगे 79, 80, 81, 82 कितने चार कण तो टोटल बीटा कणों की संख्या हो गई 4 हम दो चीज जान सकते हैं इसमें क्या कि थोरियम 232 से स्टार्ट होगा 90 से और समात होगा लैड पे लैड स्थाई है 208 और 82 है ना इस पूरी क्रिया के फलसोरूप इस पूरी श्रेणी में थोरियम फोरें जो थोरियम श्रेणी है इस थोरियम श्रेणी में 6 अलफा कण निकलते हैं और चार बीटा कण निकलते हैं तो इस तरीके से अस्थाइनाभिक स्थाइनाभिक में परिवर्थित हो जाता है ये हो गई आपकी पहली श्रेणी जिसको कहा गया 4N श्रेणी इसके पश्यात दूसरी श्रेणी पढ़ेंगे अपन दूसरी श्रेणी नैप्चुनियम श्रेणी है और इस श्रेणी को क्रत्रिम रूप से बनाया गया है मतलब किस ने बनाया मनुष्यों के द्वारा बनाई गई श्रेणी है इस श्रेणी में जितने भी तत्व प्राप्त हुए है आवर्ध साणी में जो भी तत्व उपस्तित है इस श्रेणी के ये सारे के सारे मनुष्य द्वारा क्रत्रिम रूप से बनाए गए सदस्य है इसलिए यहाँ कौन से श्रेणी कहला रही है Neptunium श्रेणी कहला रही है 4a compares 1 श्रेणी कहला रही है प्लस क्रत्रिम रूप से बनाई गई श्रेणी भी सिर्फ यही एक श्रेणी है जो क्रत्रिम रूप से बनाई गई है तो यह हमने पढ़ा नैप्चुनियम श्रेणी के बारे में आगे और बताती हूँ नैप्चुनियम श्रेणी 4N प्लस 1 श्रेणी क्यों कहा रहा है 4N प्लस 1 क्योंकि इसमें 6 एक बचना चाहिए इसको भी आपने देख लेते हैं NP 237 और 93 क्या है यह नैप्चुनियम है 237 इसका परमाणू भार और 93 इसका परमाणू क्रमांक कैसे पता चलेगा कि यह 4N प्लस 1 श्रेणी है तो इसको अपन देखेंगे 237 डिवाइड़ बाइ 4 क्या होगा इस देखेंगे इस देखेंगे जब इसके परमाणू भार में हम चार से भाग देते हैं तो शेश एक आता है इसलिए इसको कहा गया है 4N प्लस 1 श्रेणी नेप्चुनियम से स्टार्ट हो रही है बता चुकी हूं मैं आपको क्रत्रिम रूप से मनुष्य के द्वारा बनाई गई श्रेणी है और इस श्रेणी का जो इस्थाई तत्व होता है वहां होता है बिस्मत परिवर्थित होगा बिस्मत जिसका परमाणू क्रमांख होगा 83 ठीक है और परमाणू भार हो जाता है 209 ठीक तो ये जो तीन श्रेणिया ही न है 4N, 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 4 and plus 2, uranium श्रेणी और 4 and plus 3, attenium श्रेणी ये तीनोश्रेणिया लैड पर समाथ होती हैं लेकिन नेपTunyum श्रेणी जो क्रत्रिम रूप से बनाई गई है यही एक ऐसी श्रेणी है जो किसकी ऊपर समात्त हो रही है विस्मत पर इस थाई-nabhik कौन सा है इसका विस्मत है तो विस्मत ऐस थाई-nabhik के रूप में हमको प्राप्थ हो रहा है नेप्चुनियम से स्टार्ट हुई, इस क्रिया में भी कितने अलफा कर निकलेंगे, कितने बीटा कर निकलेंगे, इसको भी आप निकाल सकते हैं, कैसे निकालोगे, चलिए इसमें से इसको घटा दीजिए, है ना, देख लेते हैं, इसको और देख लेते हैं, फिर अगली वा 7 है और ये है 209 कितना आया हासिल का 28 28 आया 237 में से 209 को मैंनस करिए आगया 28 28 यह याद रखे कि यह 4 से डिवाइट होने वाली सिंख्य ही आपके पास आईगी क्योंकि अल्फा कर निकल रहे तो 4 से ही डिवाइट होगी है ना अल्फा कर निकला कितने हो गए 7 28 7 अल्फा कर निकल पर इसको 7 अल्फा कर निकल गए निकला समझ में आया इकता जब 7 अल्फा कर निकलेंगे तो परमाणू भार 237 से 209 हो जाएगा आप चाहे तो उसको सिरीज से कर सकते हैं X, A, B, C, D इस तरीके से नाम देते चलिए और A अल्फा कर को हटाते चलिए तो परमाणू भार 4 कम करते जाएए परमाणू करमांक में 2 कम करते जाएए तो अंत में हमारे को क्या मिलेगा 209 परमाणू भार मिलेगा परमाणू करमांक बदलेगा यह ना, परमाणू करमांक क्यों बदलेगा क्योंकि यहाँ पर बीटा कर भी निकले है इसलिए तो साथ अल्फाकर निकल गए जब साथ अल्फाकर निकलेंगे तो पर्मानुक्रमांग कितना कम हो जाएगा एक निकलता है तो दो साथ निकलेंगे तो चौदा तो पर्मानुक्रमांग चौदा कम हुआ यह है 93 इसमें से चओदा परमानुक्रमांग को काम कर दीजिये किता आया परमानुक्रमांग हमारे को चाहिए 83 परमानुक्रमांग हमारे पास आ रहा है 79 यह कब आएगा जब आप अलफा कर्ण को निकालते चलिए एक, दो सरा अलफा कर्ण, तीसरा अलफा कर्ण, इस तरीके से कित्ते अलफा कर्ण निकाल दी आपने, साथ अलफा कर्ण निकाले, तो साथ अलफा कर्ण निकालने से हमारे पास जो पदार था रहा है, एक्स, उसका परमाणू भार 209 है, लेकिन परमाणू क्रमां कितना है, 79 ह यह कब है जब इसमें से केवल Alpha कण निकल रहे है enam? आप ita कढ भी निकलना है हमें मालूम है beta कढ निकलता है तो पर्माणु भार में कोई परिवर्तन नहींrate है पर्माणु भार परिवर्तन नहीं आता है यानि पर्माणु भार 02 one ही रह जाएगा परमाणुक्रमंग बढ़ रहा है कहा तक बढ़ाना है 83 तर तो 79 के बाद 80 81 82 और 83 कितने बीटा कर निकल गए 4 बीटा कर निकले तो हम यह बोल सकते हैं कि नेप्चुनियम श्रेणी में टोटल 11 कर निकलते हैं अल्फा और बीटा मिला करके कुल 11 कर निकलते हैं जिसमें से 7 अल्फा कर निकलते हैं 4 बीटा कर निकलते हैं और इन दोनों अल्फा और बीटा कर के निकलने के कारण स्थाई नाभिक बिस्मत प्राप्त होता है समझ में आया तो यह हो गई नेप्टूनियम श्री अब भी मैंने आपको बता रहा रहा सिर्फ नेप्टूनियम श्री यह ऐसी श्री है जो कृत्रिम रूप से मनुष्य के द्वारा बनाई गई है है न? और यही श्रेणी है जो लेट पर समाप्तना होके बिसमत नामत इस थाई तत्तों पर समाप्त हो रही है बिसमत का परमानो करमांग 83 है बाकी लेट का परमानो करमांग कितना है? 82 इसके बाद पढ़ेंगे यूरेनियम श्रेणी यूरेनियम श्रणी, यूरेनियम से स्टार्ट होगी, यूरेनियम, परमानु क्रमांग हमेशा इसका, यूरेनियम न, यू, 238 से चलोगा, परमानु क्रमांग हमेशा 92 ही होगा, यूरेनियम का परमानु क्रमांग हमेशा कित्ता होता है, 92, और यह किसमें बदलेगा, अभी आ कुंसा होगा लैड यूरेनियम श्रेणी जो है इसका अंतिम्पदार्थ प्राप्थ हो रहा है लैड और उसका परमानु क्रमान्ग तो हमेशा 80 टू ही होगा लेकिन परमानु भार में अंतर आएगा परमानु भार अब कित्ता हो जाएगा 206 जूरेनियम फोरन प्लस टू स्रेणी है पता करेंगे अपन फोरन प्लस टू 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 थर्टी एट डिवाइड बाई किस से फूर आएट अपन प्लस टू स्रेणी कहला रही है यह ना टिवाइड प्लस टू स्रेणी कहला रही है है ना uranium shedi 4N plus 2 shedi कहलाती है अब uranium से अगर lead में परिवर्तन होता है तो जैसे आपने दोनों shedi के लिए निकाला था घर से निकाल करके करके देखेगा ना बन जाना चाहिए क्योंकि अपने कई example इसके पढ़ चुके है पर्मानु भार यह है 238 इसमें से हमको पर्मानु भार इसको माइनस कर देना है जो भी आ जाएगा उसको चार से डिवाइड कर देना है अलफा कणो की संख्या आ गई अलफ हो गई आपकी uranium श्रेणी लास्ट एक्टिनियम श्रेणी एक्टिनियम श्रेणी का भी लास्ट सदस से पहला क्या होगा एक्टिनियम से चालू हो रहा है वो या अगर हम इसको 89 यहाँ पर निखलती हूँ एक्टिनियम 89 परमानुक्रमांग होता है और परमानुभार होता है 231 यहाँ परिवर्थित हो रहा है किसमें अंतिम तत्व क्या होना चाहिए इस्साही तत्व वह होता है लेट 207 207 और 282 एक्टिनियम श्रेणी 4 और प्लस 3 श्रेणी है इसको चेक करेंगे 231 4 से डिवाइट कीजिए इसे अ क्यावाई इसे ऊटोरी वे श्रेणी करेंड़ एक्टिए एक्टिनियम गवाई वह थैंट रगे एक्टिए इसे श्रेणी एक्टिनियम गजिए वह प्या है इसे, अ क्या फेवाई ब्या। इसे हैं पहचान गयाते हैं कि यह कौन से श्रणी है एक्टिदियम श्रणी 4N plus 3 श्रणी एक्टिदियम से प्रावब होगा और किस प्रिप में खतम होगा अंतिम इस था ही पदार्थ होगा लेड़ तो अभी मैंने 4 श्रणिया पढ़ाई थोरियम श्रणी तो लेड़ पर खताम हो नैप्चुनियम शर्णी बिस्मत में खतम हुई यूरेनियम शर्णी भी लैड में समाप्थ हुई और एक्टिनियम शर्णी यह भी लैड में समाप्थ हो रही है ठीक है इस यह जो लैड में समाप्थ हो रही थी ये था 208 क्या चीज समझ में आ रहा है इसको देख करके हमें एक चीज समझ में आ रही है कि लेड परमानु क्रमांक 82 ही होगा इसमें EV82 है इसमें भी oudखे लेकिन परमाणु भार में आंतर आ जा रहा है परमानु भार लैड का लेट का परमाड़ो भार यहां 208 है, लेट का परमाड़ो भार यहां 206 है, और लेट का परमाड़ो भार यहां 207 है, अब यह ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा इसके जो प्रारंबीक तत्व है उसके कारण हो रहा है, तो प्रारंबीक तत्व से जब अल्फा बीटा गामा किरने नि ये लेड, 82 ये 208 परमानुभार, ये 206 और ये 207, क्या कहलाएंगे एक दूसरे के, समस्थानिक, क्या कहा जाता है इनको, समस्थानिक, क्योंकि इन तीनों के परमानुख्रमांक से में 82 ही हैं, लेकिन इन तीनों के परमानुभार अलग-अलग हैं, ये 208 हैं, इसका 206 है, इस का 200 साथ है तो वे तट्व जिनके परमाan período भार अलग अलग लेकिन परमानो प्रमान एक समा नोटे है क्या कहलाते हैं तो यह हो गया चारो प्रकार की श्रेडिया है ना अब अगर आपसे कहा जाए कोई भी एक श्रेडी कैसे पहचानेंगे तो क्या आप उसको पहचान सकेंगे चलिए इसको भी करके देखते हैं अपर एक तत्व है लैड किसी भी श्रेडी के विगटन के द्वारा हमें लैड प्राप्थ हो रहा है इस थाई ना अगर यह कहा जाए कि 207 परमानुक्रमांग थमेशा 82 ही होगा ना लैड चाहे कैसे भी प्राप्थ हो लैड का परमानुक्रमांग थमेशा कैसा होगा 82 ही होगा तो अब ये बताईए कि ये लेट 207 परमाणु भार और 85 परमानु क्रमान को वाला किस रेडियो एक्ट्यू विगटन श्रेनी का सदस्य है कैसे निकालेंगे हम इसे आपको तरीका बताया था यह 207 परमाणु भार जो है इसको किस से डिवाइट करना है चार से डिवाइट करेंगे कितना शेश आता है या नहीं आता है इसके अधार पर हम क्या बोल सकते हैं कि यहां किस विगटन शेली का सदस्य है तो लीजे 207 और चार पुच्छ बेस इस सार चार यहां चार तीन बच गया शेश कितना बचा तीन कौन सी श्रेणी का सदस्य हुआ यह यहां हुआ 4N प्लस 3 एक्टिनियम श्रेणी का सदस्य आपको मैंने जब यह श्रेणी पढ़ा ली थी तब भी यह बताया था कि अंतिम सदस्य से क्या ह होगा लैड होगा लैड अगर दोसों साथ है वो कौन सी श्रेणी का सदस्य हो गया एक्टिनियम श्रेणी का सदस्य हो गया तो इस तरीके से आप क्या चीज निकाल सकते हैं कितने अलफा बीटा गामा कर निकल रहे हैं कौन सी श्रेणी है ठीक है और यह सारी चीजे इससे जानकर ही प्राप्थ हो जाती है, दूसरा एक और करिए, परमाणु क्रमांक एक पदा आर्थ है, X, परमाणु क्रमांक है, उसका 238 और 92, ये परमाणु भार और परमाणु क्रमांक है, इस से एक अलफा कर निकल रहा है, सिर्फ एक अलफा कर निकल रहा है, तो एक अलफा कर निकलने के बाद, इसमें कितने न्यूट्रों होंगे, अभी तक मैंने इस रेणियों में ये चीज को नहीं बोला है, कि कितने न्यूट्रों है, कितने प्रोटों है, लेकिन हमको इस रेणि में कितने न्यूट्रों होंगे इसको भी पता लगाये जा सकता है एक अलफाकर निकला तो जो पदार्थ बना Y क्या हो जाएगा इसके परमानु भार 234 और ये हो गया 90 जब एक अलफाकर निकला परमानु भार में 4 की कमी आ गयी 238 से 234 परमानु क्रमांके में 2 की कमी आ गयी 92 से 90 प्रश्ण क्या था मेरा? इस क्रिया में कितने न्यूट्रॉन इस पदार्थ में जब एक अल्फा कर निकल जाता है तो बनने वाले पदार्थ में कितने न्यूट्रॉन्स होंगे न्यूट्रॉन के संख्या में कैसे का पता चलेगी? टोटल भार कितना है? ये परमाणू भार बराबर हो गया 234 और परमाणू क्रमांक बराबर हो गया 90 तो परमाणू क्रमांक प्रोटॉन और एलेक्ट्रॉन के संख्या होती है नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन के संख्या 90 है कुल भार 234 है तो नूट्रॉन की संख्या बताईए नूट्रॉन बराबर क्या ben निकल सकते हैं पोटॉन की संख्या हो जाएगी 90 और न्यूटॉन की संख्या हो जाएगी 144 तो यह आपको पहले पढ़ा चुकी हूँ मैं NP अनुपात जब 1.5 या उससे अधिक हो जाता है तो वेतत्व अस्थाई हो जाते हैं यहाँ पे भी देखिए प्रोटॉन की संख्या के बुल नब्बे हैं लेकिन न्यूटॉन की संख्या कितनी हो गई 144 है ना चौर सही है क्या ठीक है तो हम यह बोल सकते हैं कि जब प्रोटॉन और न्यूटॉन इन दोनों की संख्या में बहुत अधिक अंतर आता है ज़र्डल एलीपन ने क्या देखा था प्रोटॉन यूटॉन की संख्या क्या परमाणू की नाभिक में लगबग बराबर होती है यह एक यह दो कम जादा हो सकती है ना जैसे शुकर्व बहुत हुत परमाणूबार बारा परमाणू क्रुमांक शे है तो प्रोटॉन भी चैन और यह 144 यह बित्ता होता परवाणुभार अगर इसता है तो इसका अधा-धा कर देना चाहिए था कई तरीके हो सकते थे परंतु होता क्या है इन दोनों के बीच में काफी अंतर होता है और इसी कारण यह तत्व जो है यह रेडियो एक्टिव तत्व के रूपे परिवर्तित हो कर दो जो माँ जो है गो सकते हैं जो का यह वादू एक्टिव तत्व के रूपे टत्व के रूपे टान सब्सक्ता है यह रहता है तो इसका है जो एक बीचे हैं तो एक्टिवें गर आव के आसा हैं।